हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम आपको लेटर लिखना सिखाएंगे। क्वेश्चन है आपका, देख रहे हैं, write a letter to the collector, या तो एसपी को आ जाएगा या तो डीएम को आ जाएगा। तो आपको एक लेटर या पत्र लिखना है किसको, कलेक्टर को या सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस को, ठीक है ना, या डिप्टी मैनेजर को। ये आपको क्वेश्चन आएगा। और योर डिस्ट्रिक्ट मतलब आपके ज़िले के ही, आपके ज़िले की for imposing a restriction on the use of loud speaker, मतलब लाउड स्पीकर में जो अत्यधिक मात्रा में ध्वनि उपयोग किया जा रहा है उसके लिए आपको एक पत्र बनाना है और अपने जिला में या तो पुलिस, सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस या तो कलेक्टर या तो एसडीएम को देना है, ठीक है ना। एसडीएम क्या होता है कि थोड़ा तहसील लेवल पे बैठते हैं और डिस्ट्रिक्ट लिए यदि आ जाता है तो कलेक्टर या एसपी के लिए, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, या तो डीएम आप बोल सकते हैं, डीएम में भी दिया जाता है। तो इस प्रकार से यदि क्वेश्चन आ जाता है, कुछ भी आ जाए तो आपको सेम है। यदि एसपी के लिए आ जाए तो एसपी लिखना है, है ना। यदि आपके लिए आ जाए कलेक्टर तो कलेक्टर लिख देना है, यदि एसडीएम आ जाए तो एसडीएम लिख देना है। जो भी आएगा मैनेजर वहां पर आपको लिख देना है। क्लियर? तो चलिए लिखना शुरू करते हैं और वीडियो को अंत तक देखिए, पूरा बेसिक समझाऊंगा, एक एक शब्द का अर्थ आपको बताने वाला हूं कि आपको कैसे लिखना है। तो स्टूडेंट जब भी आपको लेटर या एप्लीकेशन लिखना हो तो ध्यान दीजिएगा, हमेशा जो आपका कॉपी रहेगा उसके राइट साइड पे लिखना है, ठीक है। और ऊपर सबसे लिख लेना लेटर। जब एप्लीकेशन लिखना चाहें तो एप्लीकेशन, ठीक है। चलिए किसके लिए लिख रहे हैं, तो कलेक्टर के लिए लिख रहे हैं, लेटर लिख रहे हैं। तो लेटर में कभी टू दा से स्टार्ट नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। आपका होता है स्टार्ट कहाँ से, तो जो भी एड्रेस है जहाँ के लिए आप दे रहे हैं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ thirty civil line, thirty civil line road, thirty civil line road Shahdol. मैं एक डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख रहा हूँ, आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट का लिख सकते हैं। शहडोल एमपी, एमपी से हूँ मैं, इसलिए मैं अपने ज़िले का नाम लिख दिया। इसके बाद लिख देना कब लिख रहे हैं, तो मैं मान के चलता हूँ यहाँ पे बारह अगस्त, A U J U S T, बारह अगस्त दो हज़ार बीस, ठीक है ना। इतना लिख दिया आपने। फिर आपको सीधा लिखना है, इतना ध्यान रखना है कि ये लाइन पूरा पूरा, ये मैंने अभी एड्रेस लिखा है तो पूरा लाइन नीचे मिलना चाहिए, नीचे तक, ठीक है, टेढ़ा नहीं होना चाहिए। फिर यहां पे ही आपको लिखना है द कलेक्टर, ठीक है, क्या लिखना है, the collector, C O double L E C T O R, the collector. कहाँ के लिए, तो डिस्ट्रिक्ट के लिख रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट शहडोल, तो डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट शहडोल, शहडोल के है ना, वैसे D R I C district, D I S T R I C T, district होता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट शहडोल।
ठीक है, ये हो गया डिस्ट्रिक्ट शहडोल, इतना हो गया कंप्लीट। अब आगे आपको लिखना है स्टूडेंट कि यदि एमपी लिखना है तो यहाँ पर एमपी लिख सकते हैं और नहीं लिखना है तो ऊपर वैसे भी आपने लिख दिया है। अब एक लाइन आपको छोड़ देना है, फिर नीचे इसके सेम इसी के नीचे लिखना है सर, क्या लिखना है सर, फिर कामा लगा दो, यहाँ पे ये कामा लगा दो और फिर सर के ही नीचे से स्टार्ट करना है कि I beg to state that, I beg to state that, हम कुछ कहना चाहते हैं, अवर एग्जामिनेशन, अवर एग्जामिनेशन मतलब हमारा जो एग्जाम है, आर ड्राइंग मतलब बहुत पास आ रहा है, T R A W I N G drawing near, हम कुछ कहना चाहते हैं कि जो हमारा एग्जाम है यानी एनुअल एग्जाम होने वाला है वो बहुत पास आ रहा है। I I would like to draw मतलब हम आपको, I would like, I would like to draw मतलब हम खींचना चाहते हैं आपका ध्यान, draw your attention, your attention, हम आपका ध्यान खींचना चाहते हैं, to the fact of, to the fact of, to the fact of the people, P E O P L E, to the fact of people play on loudspeaker, play on L O U D loudspeaker, ठीक है, ऑन एवरी ओकेजन, मतलब जितने भी त्यौहार आते हैं तो हमारे जो पास में लोग हैं तो वो ज़्यादा मात्रा में loudspeaker बजाते हैं। I would, देखिए I beg to state that our examination are drawing near, हम आपसे कहना चाहते हैं कि जो हमारा एग्जाम है बहुत पास आ रहा है। I would like to draw, हम आपका खींचना चाहते हैं, योर अटेंशन, ध्यान, to the fact of people मतलब कुछ व्यक्तियों के बारे में जो प्ले ऑन loudspeaker मतलब बजाते हैं क्या, ध्वनि, बहुत तेजी गति से ध्वनि बजाते हैं, ऑन एवरी ओकेजन मतलब प्रत्येक छोटे मोटे जो त्यौहार होते हैं, जो कार्यक्रम होते हैं, उनमें loudspeaker बजाया जाता है। और आपको यहाँ पे और बता सकते हैं कि मतलब हर त्यौहार में तो बजाते हैं लेकिन लॉन्ग पीरियड मतलब लंबे समय तक, तो यहाँ पर आप लिख दोगे for a long period, long period meaning थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, for a long period and टिल लेट आवर मतलब लंबे समय और लंबे, प्रत्येक दिन लंबे घंटे तक, इन द नाइट मतलब रात में लंबे समय तक, एन आई जी एच टी मतलब रात में लंबे समय तक ये loudspeaker बजाया जाता, बजाया जाता है, ठीक है ना। अब इस loudspeaker के कारण कुछ ना कुछ क्या होता है, प्रॉब्लम होता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि प्लीज, अ, आप क्या दे दें, एक नोटिस दे दें जिससे क्या हो सके, loudspeaker बंद हो सके। तो आपको एक लाइन यहाँ पे अब बता देना है कि इस, अ, loudspeaker के कारण, इस क्रिएटिविटी के कारण हमारा डिस्टर्ब होता है किसमें, पढ़ाई में, ठीक है ना। मतलब ये यहाँ पर आपको लिखना है कि दिस मतलब यह है, दिस मतलब यह, इस या इसको कह सकते हैं इस, यहाँ पर लिख दें क्रिएट्स मतलब जो भी एक्टिविटी हो रहा है, तो ए लॉट ऑफ मतलब ज़्यादा मात्रा में, ए लॉट ऑफ ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, डिस्टर्बेंस मतलब डिस्टर्ब होता है, क्या होता है, डिस्टर्ब होता है, a lot of disturb in our studies मतलब हमारे पढ़ाई में, in our studies, S T U D I E S, our study मतलब हमारे पढ़ाई में। यहाँ पर लिख सकते हैं हैंस मतलब यहाँ, और नहीं लिखना है तो, आ, नहीं लिखो, कोई ज़रूरी नहीं है, इतना आप लिख दोगे काफ़ी है। अब क्या करना चाहते हैं, हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ गिव ए नोटिस, है ना, आप नोटिस दे दो, या तो आप कर दो कि I request you to impose restriction on our use loudspeaker till our examination, मतलब आप एक नोटिस दे दो, है ना, ताकि loudspeaker कम हो सके। तो यहाँ पर आप लिख दो कि I heartily requested to you, I H E A R T L Y, I heartily requested, R U R E U Q S T E D, requested to you, please give a notice, please give a notice, है ना, नोटिस दे दीजिए, अ, कब तक, till our, prevent loudspeaker लिख देते हैं, prevent a loudspeaker, L O U D loudspeaker. कुछ शब्द अपने से जोड़ता हूँ, कुछ बुक्स का मैनेज करता हूँ, ठीक है। I heartily request to you please give a notice prevent a loudspeaker, मतलब loudspeaker को कम करने के लिए एक आप नोटिस दे दें, कब तक, टिल आवर यानी हमारे एग्जाम तक, तक तो टिल लगा दे, टिल आवर एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन हमारी पढ़ाई तक के लिए आप वहाँ क्या दे दो, नोटिस दे दो, ठीक है ना, बस इतना ही लिखना है, टिल आवर एग्जामिनेशन।
ठीक है, और यहाँ पर लिख दो आर ओवर। आर ओवर का मतलब जब तक खत्म ना हो जाए। थोड़ा शब्द सोच सोच के लिखता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके, और शब्दों का अर्थ समझाता हूँ मैं आपको ताकि हर शब्द का अर्थ आप समझें। ठीक है, कई लोगों का कमेंट था इसलिए मैं ऐसा आपको आज ये लाउड स्पीकर का, अ, जो लेटर है वो अच्छे से समझा रहा हूँ। फिर आपको बस कुछ भी नहीं लिखना है, वही हर एक, अ, लेटर एप्लीकेशन की बात, इसी के नीचे थैंकिंग, थैंकिंग यू है ना, फिर लिख देना योर फेथफुली, ठीक है। फिर यहाँ पर जो भी नाम है आपका आर के पटेल, बस इतना ही लिखना है। तो ये आपका जो है कंप्लीट हो चुका लाउड स्पीकर का लेटर। और ये tenth class, eleventh class, twelfth class और नाइन्थ क्लास सभी क्लास के बच्चे तैयार कर लें, क्योंकि एक ना एक दिन तो तैयार करना ही होता है। तो ऐसा करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा एक बार और समझा देता हूँ। I beg to state that our examination, मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि मेरा जो एग्जामिनेशन है आर ड्राइंग नियर, मतलब बहुत पास आ रहा है। I would like to draw, आपको खींचना चाहता हूँ, योर अटेंशन, आपका ध्यान, to your fact of the people, कुछ व्यक्तियों के बारे में जो प्ले एंड लाउड स्पीकर, जो कि ध्वनि ज़्यादा मात्रा में यूज करते हैं, बजाते हैं, ऑन एवरी ओकेजन, मतलब थोड़ा बहुत छोटा मोटा भी कार्यक्रम होता है तो ये लोग लाउड स्पीकर का यूज करते हैं। फॉर ए लॉन्ग पीरियड, मतलब लंबे समय तक, till late hour in the night, मतलब रात में भी लंबे, अ, आवर्स, मतलब घंटों तक एक बजाते रहते हैं। दिस क्रिएट्स, मतलब इस क्रिएटिविटी के कारण ए लॉट ऑफ डिस्टर्बेंस, बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारा नुकसान होता है पढ़ाई, हेंस क्या मतलब स्टडीज, मतलब हमारे पढ़ाई में। I heartily requested to you, मैं आपसे हृदय तक हृदयपूर्वक विनम्र निवेदन करता हूँ कि please give a notice prevented loud speaker, मतलब, अ, लाउड स्पीकर को कम करने के लिए एक नोटिस दे दीजिए, till our examination are over, जब तक हमारा एग्जाम कंप्लीट नहीं हो जाता। तो आशा करता हूँ कि अब ये समझ में आ गया होगा। एक चीज़ हमेशा ध्यान रहे कि ये जो देखिए लाइनिंग है, ऊपर से नीचे तक लाइनिंग पूरा सेम है, है ना, कहीं डिस्टर्ब नहीं है मेरा, पूरा नीचे तक। और ये चीज़ इधर नहीं लिखना मेरे भाई, ठीक है। तो चलते हैं स्टूडेंट, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।